हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग। आज हम exercise 1.4 का फर्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जिसमें आपके 10 पार्ट्स दे रखे हैं। इसमें क्या कर रहा है कि आप बिना कोई लॉन्ग डिवीजन करते हुए आपको कोई डिवाइड नहीं करना है, जो आपको फ्रैक्शन में दे रखा है उसको ये बताना है कि वो terminating decimal एक्सपेंशन में है या non terminating repeating decimal expansion है। terminating का मतलब कि आपका जो डेसिमल के बाद जो है ना डिजिट, वो आपकी रिपीट नहीं हो रही होगी, जबकि non terminating में आपकी रिपीट हो रही होगी। फॉर एग्जांपल आपका 33 अपॉन में 100 है, आपने डिवाइड करा 3300, जीरो पॉइंट रखा, जीरो लग जाएगा, ये आपका हो जाएगा 3 टाइम्स में 330 आ गया, ठीक है, एक ज़ीरो लगा दिया, 3 टाइम्स 300, और ये आपका रिमाइंडर बच्चा 0, और आपका आंसर आ गया 0.33, ठीक है। तो ये आपका हो गया terminating, non terminating नहीं है, ये है terminating, ठीक है। अब हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो आपका जब भी terminating का क्या है, आपके कुछ रूल्स हैं। वो रूल क्या है कि जब भी आपका पी बाई क्यू है कि फॉर्म में जो होगा वो terminating कब होगा, it's terminating if, दो कंडीशन होती हैं, या आपकी P and Q are co prime, जो आपका पी और क्यू है वो आपके को प्राइम हो, ठीक है। को प्राइम मतलब आपका जो एच सी एफ है वो आपका एक ही रहे, मतलब कि कोई कॉमन ना आए, ठीक है, मतलब कि ये पूरा का पूरा डिवाइड हो चुका हो पहले से, ये कटे ना। terminating में यही चक्कर है कि आपका ये कटना नहीं चाहिए। फॉर एग्जांपल आपका टू बाई फोर है, ठीक है, टू बाई फोर कट जाता है, आपका वन बाई टू में आ जाता है, तो आपका कटना नहीं चाहिए। सेकंड कंडीशन है आपकी कि जो क्यू जो होगा ना वो आपकी इस फॉर्म में होना चाहिए, 2 की पावर एन और 5 की पावर एम, इस फॉर्म में होना चाहिए, जहाँ पर जो आपके एन और एम है वो नॉन नेगेटिव रहने चाहिए, where N and M are non negative integer, ठीक है। ये आपकी दो कंडीशन है। अगर आपकी ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई तो आप बता सकते हो कि it's a terminating, okay, that's it. तो चलिए पहला क्वेश्चन, पहला पार्ट है आपका 13 अपॉन में 3125, ठीक है। सबसे पहले आप क्या करोगे, चेक करोगे को प्राइम के लिए, तो ये तो अब डिविजुअल है नहीं, ये कट नहीं रहा बिल्कुल भी, तो चेकिंग फॉर को प्राइम, तो इसमें क्या आएगा, 13 and 3125 have no common factors, मतलब कि आपके जो कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है 13 और 3125 में, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये आपका को प्राइम है। सो 13 एंड 3125 आर को प्राइम। पहली कंडीशन आपकी सेटिस्फाई हो गई। अब आप क्या करोगे, सेकंड कंडीशन को देखोगे। तो सेकंड कंडीशन को देखने के लिए आपको क्या करना था कि जो आपका क्यू होगा वो आपकी इस फॉर्म में होना चाहिए, मतलब कि आपका 3125 है, इसके आप फैक्टर्स करोगे, ठीक है, प्राइम फैक्टर्स चेक करोगे, 3125, 5 के टेबल से गया, 625, 5 के टेबल से 125, 5 के टेबल से 25 और 5 के टेबल से 5 और 5 के टेबल से 1। तो आपके जो भी फैक्टर्स आएंगे 1 2 3 4 5, मतलब कि आपका 3125 इक्वल टू 5 की पावर 5 लिख सकता हूँ। आपको क्या बोल रहा है कि आपको इस फॉर्म में चाहिए, ठीक, तो आप इसको ये भी लिख सकते हो 2 की पावर 0 और 5 की पावर 5 लिख सकते हो। 2 की पावर 0 का मतलब क्या है, 1, इसका एक फैक्टर 1 भी तो होता है ना, तो 1 के फैक्टर के लिए आप 2 की पावर 0 लिख सकते हो। और अगर हम इसमें देखें कि n इक्वल टू आपका 0 और m इक्वल टू 5 है, आप लिख दो यहाँ पर where n equal to 0 m equal to 5, तो आपका ये वाली जो फॉर्म है वो सेम बन चुकी है, तो it's mean it's a terminating, ठीक है। ये तो हो गया आपका पहला पार्ट। अब करते हैं सेकंड पार्ट, ठीक है। सेकंड पार्ट आपका दे रखा है सत्रह बटे में आठ, ओके। सबसे पहले आपको दो ही कंडीशन है, सेम आप यही लिखोगे यहाँ पर, ये कंडीशन होनी चाहिए अगर ये terminating है, ठीक है। तो आप कंडीशन कैसे अप्लाई करोगे, आप सबसे पहले चेक करोगे को प्राइम है या नहीं। चेकिंग को प्राइम मतलब ये कटेगा नहीं, अगर ये 16 होता तो कट जाता, नहीं कटेगा। तो चेकिंग को प्राइम में क्या आएगा कि इसका कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। 17 and 8 have no common factor, ठीक है। तो सो 17 and 8 are coprime, okay. अब सेकंड थिंग क्या चेक करनी होती है, आपको ये देखना होता है जो आपका क्यू है वो 2 की पावर एन और 5 की पावर एम के फॉर्म में है या नहीं। तो आपको 8 के फैक्टर चेक करने हैं, 4 2 2 2 1, ठीक है। तो 8 के फैक्टर्स क्या हुए, 1 मल्टीप्लाई में 2 की पावर 3 लिख सकता हूँ। किसी भी पावर की अगर हम 0 कर दें तो वो हमारा 1 होता है, तो मैं लिख सकता हूँ इसको 5 की पावर 0 और 2 की पावर 3, सेम वही फॉर्म आ गई, 2 भी है और आपका 5 भी है, दोनों इंक्लूड हो रहे हैं। तो ये क्या है आपका, आप इसमें यहाँ लिख सकते हो where n equal to 3 and m equal to 0।
It's a terminating, ये भी आपका terminating है, चेक हो गया, terminating decimal. आपका थर्ड पार्ट है 64 अपॉन में फोर ट्रिपल फाइव, मतलब फोर डबल फाइव, ठीक है। आपकी दो कंडीशन थी, कौन कौन सी थी मैं दोबारा लिख देता हूँ। अगर आपको terminating प्रूफ करना है तो P by Q is terminating if, पहली कंडीशन क्या थी, P and Q are coprime, और सेकंड कंडीशन क्या थी कि Q इक्वल टू टू की पावर n और 5 की पावर m की फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है, गॉट इट। तो सबसे पहले आप देखोगे कि ये आपका कोप्राइम है या नहीं। अगर ये कटता है तो तो नहीं है, मतलब कि और भी फैक्टर्स है कॉमन। अगर नहीं कटता है तो ये इसका कोई कॉमन फैक्टर नहीं होगा, ठीक। तो पहली कंडीशन को चेक करते हैं, चेकिंग फॉर कोप्राइम, ये कट नहीं रहा तो इसका मतलब क्या है, 64 and 455 have no common factor, so 64 and 455 are coprime. Coprime का पता चल गया आपको। सेकंड कंडीशन क्या है कि आपको Q आपकी 2 की पावर n और 5 की पावर m की फॉर्म में होना चाहिए। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके फैक्टर्स करने पड़ेंगे। तो 455 के फैक्टर्स क्या होंगे, सबसे पहले आप 5 से ट्राई करो, ये आपका आ गया 91, 91 आपका 7 के टेबल से 13 और ये 13 के टेबल से 1, ठीक है। तो आपके फैक्टर्स क्या बने, आपके 455 के फैक्टर्स है आपके 5 मल्टीप्लाई 7 मल्टीप्लाई में 13। अब मैं इसको 1 की जगह तो मैं लिख सकता हूँ 2 की पावर 0, ठीक है, बट इसमें 7 और 13 भी आ रहा है, समझ रहे हो। अगर इसमें 7 कोई और दूसरा नंबर आ जाता है, अगर आपका 2 और 5 के अलावा कोई भी नंबर आ गया इसमें, तो आपका ये नॉन terminating होगा, समझ गए। तो आप यहाँ पर डायरेक्टली भी लिख सकते हो, it's not in the form of 2 की पावर एन एंड 5 की power m, so it's non terminating, ठीक है। तो आप लिख सकते हो denominator is not of the form 2 की पावर एन 5 की power m, so 64 by 5 to non terminating decimal expansion. ये हो गया आपका थर्ड पार्ट। मैंने आपको तीन पार्ट में तीनों में अलग-अलग था, पहले मैं आपको terminating का दिखा दिया, थर्ड पार्ट में आपको नॉन terminating का बता दिया। आपको सिर्फ एक चीज़ याद रखनी है कि आपका जो डिनोमिनेटर वाला जो चक्कर आएगा जिसमें आपके फैक्टर्स बनेंगे, फैक्टर्स में अगर आपका 2 और 5 के अलावा कोई भी आ जाता है, अगर सिंपल आपका 2 रहा, ठीक है, तो 5 आपका अपने आप बन जाएगा क्योंकि 1 भी उसका फैक्टर है।
फाइव की पावर ज़ीरो कर दोगे तो हो जाएगा। सेम आपका फाइव आया और टू नहीं है तो टू को भी ऐसे कर दोगे। अगर इनके अलावा कोई और आ जाता है, थ्री आ जाता है, सेवन आ जाता है, नाइन, कोई भी एनीवन, ठीक है, तो आपका वो नॉन terminating होगा। बाकी के जितने भी पार्ट्स हैं सेवन छोड़ दिए आपके लिए, आप इसके प्रैक्टिस करना। मैं आपको दोबारा सारा क्वेश्चन दिखा देता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और इसकी प्रैक्टिस करो। अगर कोई भी डाउट रहता है बाकी के क्वेश्चंस में तो आप कमेंट कर देना, मैं बता दूंगा। Thanks for watching this video. Like करो और सब्सक्राइब करो mystudysystem. आपका कोई भी डाउट रह जाता है तो mystudysystem की प्रायोरिटी है कि आपके डाउट को सॉल्व करे, क्योंकि mystudysystem always with you. Thank you.